रूट्स कितनी अच्छी आई है इसमें। दोस्तों, अगर हम एक अंजीर का पौधा नर्सरी से लेने जाते हैं तो ढाई सौ तीन सौ रुपये का मिलेगा। लेकिन अगर मैं आपको कहूँ कि ऐसा ही plant आप घर पर खुद तैयार कर सकते हैं, वो भी 10-15 दिन के अंदर। मैंने इसी तरीके से एक अंजीर का पौधा तैयार किया है, जो कि आज हम इस बैग के अंदर ट्रांसप्लांट करेंगे। तो सबसे पहले हम जो है उस plant को लेके आते हैं, जो कि मेरे गार्डन एरिया में है। और वो हमने कैसे तैयार किया है वो ही मैं आपको बता देता हूँ। वो हमने किया है air layering से। आपको याद होगा एक वीडियो जिस पे हमने air layering के बारे में बात की थी, उसमें मैंने अंजीर पे भी air layering की थी। तो दोस्तों ये देखिए जो हमने air layering की थी उसका रिजल्ट देखिए आप कितना बेहतरीन आया है। इसके अंदर जो रूट्स है वो क्या है सात आठ दिन में ही जो है रूट्स आ गई थी, लेकिन मुझे टाइम नहीं लगा, इसलिए मैंने जो है इसको जो है कट नहीं किया। यानी कि एक plant जो है हमारे पास अंजीर का तैयार हो सकता है। तो air layering का सबसे बड़ा बेनिफिट यही है कि आपको अच्छी हाइट का plant जो है 10 से 15 दिन में ही तैयार मिल सकता है। कुछ प्लांटों में थोड़ा टाइम ज़्यादा भी लगता है, लेकिन अंजीर में तो जो है सात आठ दिन में ही अच्छी जड़ें आ गई थी और इसका रिजल्ट आप देख सकते हैं। अब तो पूरी जो जड़ें हैं वो भर गई है। तो अभी हम इसको रिमूव करते हैं, यहाँ से इसको हम कट कर लेते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी जो जड़ें हैं इसके अंदर आई हुई है और जो फ्रूट है वो भी लगे हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, अब जो है इसको हम ले चलते हैं और इसको जो है pot करेंगे। इसके जो फ्रूट आपको दिख रहे हैं, इन फ्रूट को जो है रिमूव करना पड़ेगा, क्योंकि फ्रूटिंग बनने में जो है बहुत सी ताकत चाहिए plant को। और अब इसकी जो रूट्स है वो क्या नहीं है, तो मैं इन फ्रूट को हटा दूंगा और फिर देखते हैं plant कैसे ग्रो करता है। और इसको जो है मैं इस बार जो है टेरेस पे ग्रो करूँगा, एक जो बैग है उसके अंदर ग्रो करके। तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों देखिए पौधा जो है वो मैं ले आया हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी इसमें फ्रूटिंग हो रही है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इस plant की जो कुछ लीव्स है, जो फ्रूटिंग है, ये हटानी होगी और फिर इसके अंदर लगाएंगे। इसके अंदर जो सॉइल मिक्स है वो भी मैं आपको बताऊँ क्या है। और इसी तरीके से आप भी तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले हम जो है इस पॉली बैग को हटा लेते हैं। देखिए बरसात के मौसम में जब भी आप air layering करते हैं तो उसका रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन आता है, इसलिए। और इस बार तो बरसात का मौसम जो है काफ़ी टाइम तक रहा है, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा air layering करनी चाहिए थी। ये I think एक वीक के बाद जब मैं गया वहाँ पे तो मैंने देखा इसमें जो ढेर सारी रूट तभी आ गई थी, लेकिन टाइम नहीं मिलने की वजह से जो है मैंने इसको जो है वहाँ से रिमूव नहीं किया था। आज मुझे टाइम लगा है तो मैंने सोचा इसको हम जो है pot कर देते हैं अभी। तो रूट्स आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इसमें आ गई है। ये देखिए कितनी अच्छी रूट्स है, रूट्स कितनी अच्छी आई है इसमें। Air layering का जो मेथड है वो सबसे अच्छा है। तो इसके लिए सबसे पहले इसके नीचे की जो ब्रांच है इनको हम रिमूव कर देते हैं, इसको और इसको। और एक चीज़ आपको बता दूं, आप चाहे तो इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन कटिंग से क्या है इतना बड़ा plant आपको इतनी जल्दी नहीं मिलेगा जितना आप air layering में तैयार कर सकते हैं। जो लीफ है वो रिमूव कर देते हैं, एक ये भी कर देते हैं, और साथ में ये जो फ्रूट है इसको भी हम रिमूव कर देते हैं। पर ये जो है मैं बाद में करूँगा, वीडियो में थोड़ा दिखने में अच्छा लगेगा, इसलिए मैं इसको यहीं पर अभी छोड़ रहा हूँ। और जो पॉट है इसको तैयार करते हैं। पॉट के लिए देखिए मैंने इस बार जो है ये ग्रो बैग जो है वो लिया है।
ग्रो बैग के अंदर जो है, इसलिए मैं ग्रो कर रहा हूँ क्योंकि अभी प्लास्टिक का पॉट मेरे पास था नहीं। मैं इसमें ग्रो करके क्या छत पे इसको ग्रो करने वाला हूँ, क्योंकि मेरे पास वैसे तो ज़मीन में plant रखा हुआ है, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैं लेके आया था। और ये देखिए सोइल में क्या क्या है वो भी आपको दिखाता हूँ। सोइल में मैंने क्या क्या लिया हुआ है। सोइल की बात करें तो यहाँ पे जो है गोबर की खाद है, गोबरी खाद और जो बालू रेत है हमारी वो है। और इसके अंदर जो है थोड़ा सा कोकोपीट जो है वो मैं ऐड कर लूँगा, थोड़ा सा थोड़ा सा हम कोकोपीट ऐड कर लेंगे। अब इसको जो है मैं मिक्स कर लूँगा और कुछ कोकोपीट मेरे पास और है, ये जो मैं साइड में रख देता हूँ, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसको ऐड करेंगे बाद में। फ़िलहाल हम इसको यहाँ पे रख देते हैं और बाकी इसमें डाल देते हैं। तो इस सॉइल मिक्स को पहले ऐड कर लेते हैं। दोस्तों अंजीर पे जब air layering करते हैं तो आपको क्या एक कट लगाना होता है राउंड शेप में, एक नीचे एक ऊपर, एक इंच का कट लगाकर, और उस पर जो है आप कोकोपीट जो है वो लगा सकते हैं, मिट्टी लगा सकते हैं। जो आपके पास सोइल मीडिया है वो आप लगा दीजिए, उसमें भी जो रूट्स है वो आसानी से आ जाएगी। तो ये देखिए सोइल मिक्स जो है वो हमने तैयार कर लिया है, लेकिन इसके नीचे जो है हम क्या लगाएंगे, इसके नीचे हम लगाएंगे जो उपले होते हैं, जिसको कंडे भी बोलते हैं गाँव में, ये गोबर के हैं, तो इसको हम नीचे लगाएंगे। उससे क्या होगा, एक तो जो पॉट है इसमें ज़्यादा मिट्टी डालेंगे तो वेट ज़्यादा हो जाएगा, और ये जो है न्यूट्रिशन भी देगा plant को, plant की रूट्स इसके अंदर चली जाएगी नीचे। तो सबसे नीचे हम इसके जो है बड़े बड़े से टुकड़े करके वो रख देंगे इस तरीके से। लेकिन एक चीज़ का ध्यान है कि जो कंडे हैं ये थोड़े पुराने हो, ये ना कि कच्चे हो बिल्कुल। ये देखिए अच्छे से सूख चुके हैं, इनमें जो है नमी बिल्कुल भी नहीं है, तो पुराने होने चाहिए थोड़े से। और एक चीज़ का और बेनिफिट है इसके अंदर, वैसे तो इसमें ड्रेनेज होल है, अगर ड्रेनेज होल काम भी नहीं भी करता है तो क्या ये जो उपले हम लगा रहे हैं इससे क्या है, इसका जो ड्रेनेज सिस्टम है वो भी काम करेगा, क्योंकि जो उपले हैं नीचे ये पानी को भी सोख लेंगे। तो देखिए उपले जो है मैंने इसमें लगा दिए हैं। दोस्तों अब इसके अंदर जो है हम सोइल जो है वो ऐड करेंगे। ये देखिए ये सोइल जो हमने तैयार किया था, ये हम जो है एक परत जो है सोइल की इस पर लगाएंगे और उसके बाद plant को रख देंगे। ये देखिए सेम ऐसे के ऐसे ही जो हम इसमें इसके अंदर pot करेंगे। कुछ टाइम में जो है इसकी जो रूट्स है वो अच्छे से इसमें चल जाएगी। अब इसके अंदर जो है और सोइल जो है वो ऐड कर देंगे। अभी मौसम अच्छा है तो क्या है जल्दी इसकी जो ग्रोथ है वो स्टार्ट हो जाएगी। मैं सोच रहा हूँ हमारे गार्डन स्टोर पे ये कुछ मेरे पास रखे हैं ग्रो बैग, तो ये भी एक बार ऐड कर देता हूँ। अगर अच्छा रिजल्ट मिला तो हम और जो है स्टॉक में ऐड कर लेंगे। दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूँ कि व्हाट्सअप हमारे कैटलॉग है और मेरा व्हाट्सअप नंबर भी मैं आपको दे दूंगा, यहाँ स्क्रीन पे दिख जाएगा। और कैटलॉग का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कैटलॉग में मैंने कुछ चीज़ें ऐड की है, जो बीज है सर्दियों के या गर्मियों के जो भी बीज होंगे वो सब जो है हम वहाँ पे ऐड करेंगे। और मैं इसलिए ये शुरू कर रहा हूँ कि काफ़ी मेंबर जो है हमारे चैनल के वो ज़्यादातर यही कहते थे कि आप जो है सीड्स का काम स्टार्ट कीजिए ताकि हमें जो है अच्छे सीड्स कम प्राइस पे मिल सके।
इसलिए मैंने स्टार्ट किया है। और आपने ऑनलाइन देखा होगा सत्तर अस्सी रुपये के भी पैकेट मिलते हैं, लेकिन हमने जो प्राइस है वो बीस, पच्चीस, तीस रुपये के बीच में ही रखा है। तो आप एक बार कैटलॉग चेक कर सकते हैं, लिंक आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। अगर हमारा रिस्पॉन्स अच्छा मिला हमें तो हम जो है इस तरीके से plant तैयार करके वो भी हमारे स्टोर पे ऐड कर देंगे। जैसे अंजीर का plant है वो हम तैयार कर देंगे इस तरीके से। अब सोइल को जो है मैं अच्छे से इस तरीके से फिल कर लेता हूँ साइड में, ताकि जो हमारा ग्रो है ये अच्छे से फील हो जाए सॉइल से। अब इसको हमें जो है थोड़ा सेमी शेड में रखना होगा कुछ टाइम के लिए, जब तक plant अच्छे से ग्रोथ ना कर ले। उसके बाद इसको जो है हम धूप में भी रख सकते हैं। दोस्तों कभी भी कोई भी plant आप जब रिपोर्ट करते हैं, ट्रांसप्लांट करते हैं, तो उसमें जो है पानी ज़रूर देना चाहिए। और एक चीज़ का ध्यान रखें कि शाम के टाइम जो है आपको शाम के टाइम ही ये रिपोर्टिंग का काम करना चाहिए। इवनिंग के टाइम पे रिपोर्ट करने से क्या होगा, plant जो है रात रात में जो है सेट हो जाएगा अच्छे से। दोस्तों देखिए हमने जो plant है ये तैयार कर दिया कितनी जल्दी, जिसपे फ्रूट भी लगे हुए हैं। और फ्रूट देखिए इस पर फ्रूटिंग बहुत अच्छी होती है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फ्रूट इस plant पे लगे हुए हैं। और ये दो ढाई फीट का है करीब, अच्छे से फ्रूटिंग हो रही है। यानी कि पंद्रह दिन में अगर आपको इस तरीके से फ्रूट वाला plant मिल जाता है तो क्या कमी है। तो ये air layering की टेक्निक है, बहुत ही अच्छी टेक्निक लगती है मुझे, मेरी फेवरेट है ये plant को प्रोपेगेट करने की। मैंने इस पर पहले भी बहुत से वीडियो बनाए हैं और यहाँ पे आप अगर हमारे चैनल पे देखेंगे तो आपको एक प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी जिसमें हमने air layering की जो टेक्निक है उसको बहुत ही आसान तरीके से समझाया हुआ है, हर तरीके के सोइल में और बहुत से plant पे करके दिखाया हुआ है, फ्रूट plant पे, फ्लोरिंग plant पे, इंडोर plant पे, हर तरीके के plant पे जो है करके मैंने दिखाया हुआ है। तो आप वो प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं। और अब जो है plant को वाटरिंग करना ना भूले। मैं अभी इसमें थोड़ी वाटरिंग करूँगा क्योंकि मैं इसको यहाँ से उठा के ले जाऊँगा गार्डन एरिया में, इसलिए ताकि वेट ज़्यादा ना हो जाए। बाकी आप जब इस पर जब भी इसको ट्रांसप्लांट करें तो उसमें जो है वाटरिंग अच्छे से कर दे। तो दोस्तों अंजीर का plant हमने लगा दिया है और इतनी जल्दी आप भी लगा सकते। अगर आपके आसपास अंजीर का plant है या कोई भी फ्रूट plant है, अभी भी मौसम है, आप अभी भी air layering कर सकते हैं। बहुत ही ईजी मेथड है। कोई भी आपकी क्वेरी हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपने इस बार कौन से plant पर जो है air layering की है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। I hope आपको वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।